हेलो जी, क्या हाल है? Week-3 पे आ चुके हैं हम लोग। पहले अपने सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं, फिर बाकी बात करेंगे, ठीक है? हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर 45 से चलते हैं, अपने स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 है आपका reorder routes to make all path lead to city 0। Question कह रहा है there are n cities numbered from 0 to n minus one. N cities हैं आपके पास 0 से लेकर एन माइनस वन तक, एंड एन माइनस वन रोड्स। एक रोड कम होगी, यानी कि एजेस हैं और वर्टिसेस हैं graph के, तो कितने वर्टिसेस होते हैं उसमें माइनस वन हमारे एजेस हो रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Such that there is only one way to travel between two different cities, यानी कि कोई भी सिटी मल्टीपल जगह से कनेक्टेड नहीं है, उस सिटी पे पहुंचने का सिर्फ एक ही रास्ता है जहां से वो किसी और सिटी से कनेक्टेड होगी, ठीक है जी। Last year the ministry of transport decided to orient the roads in one direction. Last year ministry of transport ने क्या करा कि उन सारी रोड्स को किसी एक डायरेक्शन में कर दिया, यानी कि डायरेक्शनल graph, कोई बात नहीं, because they are too narrow, पतली सिटीज़ हैं तो ए, पतली रोड्स है तो एक ही डायरेक्शन में कर दिया, कोई बात नहीं। Roads are represented by connections, connections का graph दिया हुआ है, where connections of I is equals to A I B I. Connection of I यानी कि हर एक वैल्यू जो इस कनेक्शन में है उसमें सिर्फ दो लोग हैं, ए की कहाँ से चल सकते हो और बी कहाँ पे पहुंच सकते हो, ठीक है। This year there will be a big event in capital city 0 and many people want to travel to this city. Zero city जो है वहाँ पर आप बहुत सारे लोग इस साल ट्रैवल करने वाले हैं। Your task is to, your task consist of reorienting some roads such that each city can visit the city 0। आपको कुछ ऐसा काम करना है कि हर एक सिटी, City 0 को विजिट कर पाए। क्यों नहीं कर पाएगी आपको लग रहा होगा, क्योंकि डायरेक्शनल graph है और मिनिस्ट्री ऑफ रोड ने क्या करा था कि उसकी डायरेक्शन फिक्स कर दी थी, तो ऐसी कुछ सिटीज़ होंगी जिनकी डायरेक्शन औनी पौनी डायरेक्शन में होगी, ज़ीरो की तरफ नहीं आ पा रहे होंगे वो किसी भी तरीके से, ठीक है। रॉन्ग साइड नहीं चलना, राइट साइड चलने की बात हो रही है, रॉन्ग साइड चल के तो कहीं भी पहुंच सकते हैं। Return the minimum number of edges changed, अब सबसे कम एजेस ऐसी रिटर्न कर दो, सबसे कम एजेस जो आप बदल के इस काम को अचीव कर सकते हो कि सारी सिटी राइट साइड चल के पहुंच सके City 0 तक। It's guaranteed that each city can reach city 0 after reorder. ये गारंटी है कि हर बंदा City 0 पहुंच जाएगा अगर आप सही तरीके से रीऑर्डर करते हो तो। समझते हैं कि करना क्या है। सबसे पहले हमने एक इंट एन बनाया जिसमें क्या हमने स्टोर कराया, कनेक्शंस डॉट साइज, ठीक है, स्पेलिंग एकदम सही है। हमने साइज़ ले लिया कि भैया कितनी सिटीज़ हैं यही पता चल जाए, ठीक है, कितनी रोड्स हैं बेसिकली ये पता चल जाए, क्योंकि हमारे पास सिटी एक ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद हमने एक बनाने की कोशिश करी एडजेसेंसी लिस्ट। हमें दी गई हैं एजेस ऑफ द graph, उससे हम एडजेसेंसी लिस्ट बना रहे हैं, ध्यान देना, ठीक है। तो हमने एक अनऑर्डर्ड मैप बनाया इंट वेक्टर ऑफ इंट, ठीक है, और इसका नाम रख दिया एडीजे। इतनी बात सही है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हमने क्या करा, तो अब क्या करते हैं, अब करते हैं अपना एडजेसेंसी लिस्ट बनाने का काम। हमने कहा कि कनेक्शंस पे आइटरेट कर लो, int i is equals to zero, i less than n, i plus plus. उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हमको उन एजेस को स्टोर कराना है। कैसे, कि मैं ज़ीरो से कहाँ कहाँ पहुँच सकता हूँ, मैं वन से कहाँ कहाँ पहुँच सकता हूँ, मैं टू से कहाँ कहाँ पहुँच सकता हूँ, ठीक है, हमको ऐसे स्टोर कराना है। तो मैंने कहा A D J of connections of I zero से मैं कहाँ पहुँच सकता हूँ, कनेक्शंस ऑफ आई वन पे, फर्स्ट वैल्यू से सेकंड वैल्यू पहुँच सकता हूँ, ए ऑफ आई से बी ऑफ आई पहुँच सकता हूँ, ठीक है। ये बात मुझे समझ आ रही है। मैंने क्या करा, इसको ना मैंने नेगेटिव में स्टोर करा लिया, कारण बताऊंगा अभी। मैंने इसको नेगेटिव में स्टोर करा लिया, कनेक्शंस ऑफ आई वन, ठीक है। अभी समझते हैं क्यों कराया। मैंने एक काम और किया, अनडायरेक्टेड graph वाला काम। अनडायरेक्टेड graph में हम क्या करते हैं कि हम दोनों तरफ आने और जाने दोनों तरफ की अपनी एज को कंसिडर कर लेते हैं। तो मैंने A D J of connections of I one में पुश बैक करा लिया कनेक्शंस ऑफ आई ज़ीरो। ब्रैकेट सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है। अब इससे हुआ क्या, मैंने क्या करा, मैं ज़ीरो से वन जा सकता हूँ, इंडेक्स की बात कर रहा हूँ, ए से बी ज़ीरो से वन जा सकता हूँ, मैं वन से ज़ीरो भी आ सकता हूँ। ये काम मैंने यहाँ किया है। एक्चुअल में क्या दिया गया है मुझे, एक्चुअल में मुझे ये दिया गया है कि तुम किसी एक जगह से दूसरी जगह सिर्फ जा सकते हो, ए से बी सिर्फ जा सकते हो। मैंने क्या करा, मैंने इसका उल्टा और सीधा दोनों स्टोर करा लिए, उल्टा और सीधा दोनों स्टोर करा लिए। अब मैं अगर सीधे रास्ते चल के पहुंच गया तब तो कोई बात नहीं, अगर मैं उल्टे रास्ते चलना पड़ गया तो वहां मुझे काउंट रखना पड़ेगा कि मेरे को यहाँ पे उल्टे रास्ते चलना पड़ा है। सीधे रास्ते चल के पहुंच गए तो कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर उल्टे रास्ते चल के पहुंचे तो मुझे काउंट रखना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं। उसके बाद वही रास्ता चलाना है तो dfs चलाएंगे, तो dfs बना लेते हैं पहले, ठीक है। मैंने बनाया वॉइड dfs, और इसमें हमने रखा अपने अनऑर्डर्ड मैप ए डी जे को, और हमने विजिटेड की array नहीं बनाई थी तो एक विजिटेड की array बना लेते हैं, वेक्टर ऑफ बूल विजिटेड, और इसके अंदर कितना एन सिटीज़ हैं और ज़ीरो, ठीक है। ये बात हम लोगों को समझ आ गई, कोई दिक्कत नहीं है, ज़ीरो मतलब कि फॉल्स, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, ठीक है। हमने विजिटेड की array बना ली, विजिटेड की array पास भी कर देते हैं, vector of bool ampersand visited. और हमें क्या पास करना है, हमें ये पास करना है कि अभी करंट सिटी कौन सी है, किस सिटी पे पहुंच गए, तो इंट सिटी, ठीक है। यहाँ तक की बात सॉर्टेड है। अब मैं काम करूं, जिस सिटी पे पहुंच गए उसको एक तो विजिटेड मार्क कर देते हैं, ठीक है, visited of city is equal to true, पहुंच गए यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद हमको एक काम करना है, हमको आइटरेट करना है। किस पे आइटरेट करना है, नेक्स्ट सिटी पे। तो किस पे आइटरेट करेंगे हम लोग, for int A D J of जो अभी सिटी पे हैं हम उस पे, ठीक है, ये बात सही है, सॉर्टेड है। इसके बाद, इसके बाद मेरे पास दो ऑप्शन थे। दो ऑप्शन क्यों थे, मैंने इसको अनडायरेक्टेड की तरह स्टोर कराया था, नेगेटिव या पॉजिटिव, नेगेटिव या पॉजिटिव। तो अब मैं इस पे दो चीज़ लेके चलूँगा, या तो ग्रेटर देन ज़ीरो या लेस देन ज़ीरो, ठीक है, या तो ग्रेटर देन ज़ीरो या लेस देन ज़ीरो। तो if I is greater than equal to zero तो क्या करें, सेम काम, अगर मेरा नेक्स्ट जो है वो विजिटेड नहीं है तो क्या करें, D F S A D J भेज दो, विजिटेड भेज दो और नेक्स्ट को भेज दो इस बारी, ठीक है, इतना काम करेंगे। लेकिन अगर सीधे रास्ते चल के काम नहीं हो पा रहा है, पॉजिटिव चल के अगर काम नहीं हो पा रहा है, पॉजिटिव चल के अगर काम नहीं हो पा रहा है तो उल्टे रास्ते चलना है। उल्टे रास्ते चल के देख लेते हैं। उल्टे रास्ते चले तो क्या करेंगे, I is equal to, सबसे पहले तो जो हमारा नेक्स्ट है is equal to absolute of next कर लेते हैं। एब्सोल्यूट ऑफ नेक्स्ट कर लिया, एब्सोल्यूट से क्या होगा, नेगेटिव हट जाएगा, क्योंकि माइनस में नहीं हो सकती ना रोड, तो नेगेटिव हट जाएगा कि कहाँ से कहाँ पहुँचे, तो हम बंदा माइनस में नहीं रख सकते, बेसिकली सिटी नेगेटिव नहीं हो सकती, तो इसलिए हमने एब्सोल्यूट हटा लिया। हमें पता है कि यहाँ तक नेगेटिव था, एल्स जब घुसा है तब नेगेटिव था, तो हमने कहा कोई बात नहीं है, पॉजिटिव चल के समझते हैं, हमें पता है कि यहाँ पे नेगेटिव था, कोई बात नहीं। दूसरी चीज़ वही, अगर विजिटेड नहीं है तो नेक्स्ट को विजिट कर लिया जाए, D F S A D J विजिटेड और नेक्स्ट। अब आप कहोगे यहाँ पे हमने अलग ही क्या करा, हमने तो कुछ भी अलग नहीं करा, हमने तो दोनों जगह वही काम कर दिया, विजिट विजिट कर दिया, कुछ नहीं करा ना, कोई बात नहीं, अलग अब करेंगे। हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक बनाएंगे इंट काउंट कि कितने बंदे बदले, और उसको इनिशियली कर देंगे ज़ीरो, कितने बंदे बदले। तो अगर सीधे रास्ते चल के काम हो रहा था तो कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अगर उल्टे रास्ते चलना पड़ रहा है, अगर उल्टे रास्ते चलना पड़ रहा है तो अगर वो बंदा विजिटेड नहीं है तो उल्टे रास्ते चल रहे हैं हम, अगर वो बंदा विजिटेड नहीं है तो उल्टे रास्ते चल रहे हैं हम, और विजिटेड नहीं है तो उल्टे रास्ते चल दिए तो काउंट बढ़ा दो कि एक एज बदल दी गई है, पलट दी गई है। उसके बाद क्या करें, कुछ नहीं, यहाँ से कॉल हम भेज देते हैं ए डी जे विजिटेड और ज़ीरो, ज़ीरो सिटी पे पहुँचना है तो उल्टा उल्टा, तभी मैंने यहाँ पे नेगेटिव लिया था, ज़ीरो सिटी पे पहुँचना है तो उल्टा उल्टा चल के देख लेते हैं ना, ज़ीरो से पीछे जा रहे हैं हम, ठीक है, ज़ीरो से उल्टा, तभी मैंने जब ए टू बी देख रहे थे तो माइनस वाला बंदा लिया था मैंने कि माइनस पाथ है ये, क्योंकि मैं उल्टा चल के देख रहा हूँ तो माइनस माइनस नलीफाई हो जाएगा, वापसी आ जाएगा, ठीक है, इतनी बात हमें समझ आ गई। इसके बाद क्या करें, कुछ नहीं, रिटर्न कर देते हैं काउंट, चेक कर लो, compile error, I greater than zero कहाँ लगा दिया हमने, यहाँ पे next greater than zero, redefinition of N, अच्छा हमको एन दिया गया है। एक चीज़ का ध्यान देना, मैंने यहाँ पे इंट एन ऑलरेडी दिया हुआ था जो कि सिटीज़ का काउंट था, तो मैंने यहाँ पे रोड्स का काउंट मेंटेन करना है, तो एक इंट रोड काउंट ले लेते हैं is equal to connections dot size. ये एक मिस्टेक हो गई, मुझसे ओवरलुक हो गया, तो यहाँ पे हम रोड काउंट कर देंगे, ठीक है। अब I guess ये एकदम सही चलेगा, कोई इशू नहीं है। हमने विजिटेड बना लिया, बिल्कुल सही है, रन कर लेते हैं, एक्सेप्ट हो गया जी। सबमिट कर लेते हैं एक बारी, हो गया जी सबमिट, बहुत ही बढ़िया। हाँ जी, तो I hope आपको सोल्यूशन अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर नहीं समझ आया तो एक बारी एडिटोरियल पढ़ लेना वेबसाइट पर जाकर, और वीडियो दोबारा से देख लेना। कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो टेलीग्राम ग्रुप में डाउट्स पूछ लेना, टेंशन मत लेना, पढ़ाई करते रहना। ऑल्सो आप लोग ऑलमोस्ट हाफ वे इस चैलेंज में आ चुके हो, आपके कुछ ही दिन बचे हैं, बिल्कुल भी इस चैलेंज को स्किप मत करना, पूरा कंप्लीट करना, एकदम मोटिवेटेड रहना। बस कुछ दिन की और कहानी है, फिर हम एकदम DSA में प्रो हो जाएंगे। न्यू ईयर से पहले पहले हमको एकदम DSA परफेक्ट करके जाना है। नए साल में एंट्री करनी है रेजोल्यूशन के साथ कि हमको भाई प्लेसमेंट ग्रैब करनी ही करनी है, तो प्रिपरेशन अभी से होगी। ठीक है जी, ऑल द वेरी बेस्ट।